नमस्ते मित्रों, सभी को जय श्री राम। आज हम जानेंगे ज़बरदस्ती क्यों थोपा जा रहा है हलाल। हल्दीराम जैसी कंपनी भी सर्टिफिकेट लेने को मजबूर। ट्विटर पर ऐसा कहा जा रहा है कि हलाल प्रोडक्ट्स का सहारा लेकर करोड़ों रुपए जुटाए जा रहे हैं और इनका उपयोग मजहबी विस्तार और देश विरोधी गतिविधियों में किया जा रहा है। दरअसल वर्तमान समय में सोशल मीडिया अभिव्यक्ति का सबसे बेहतरीन माध्यम है। ऐसे में हिंदू अपने पवित्र त्यौहार दिवाली के पहले ट्विटर पर हलाल फ्री दिवाली कैंपेन चला रहा है। इस कैंपेन के ज़रिए लोग अपने त्यौहार को हलाल का प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाले उत्पादों से दूर रखना चाहते हैं। हलाल फ्री दिवाली कैंपेन में फ़ूड चैन और डिलीवरी ऐप्स चलाने वाली कंपनी को भी निशाना बनाते हुए ट्वीट्स किए गए हैं। इन कंपनी इन कंपनियों से पूछा जा रहा है कि आखिर हिंदुओं पर हलाल प्रोडक्ट्स क्यों थोपा जा रहा है। हलाल फ्री दिवाली को लेकर अभियान चल रहे हिंदू संगठन हिंदू जनजागृति समिति ने भी हिंदुओं के हलाल उत्पादों का बहिष्कार करने का आह्वान किया है। संगठन ने दावा किया है कि इस साल की दिवाली हलाल फ्री होगी। इस अभियान को लेकर हिंदू जनजागृति समिति के राष्ट्रीय प्रवक्ता रमेश शिंदे ने कहा है कि हलाल उत्पादों का विरोध और इसका बहिष्कार महाराष्ट्र और कर्नाटक में शुरू हो गया है और धीरे धीरे यह पूरे देश में फैल जाएगा। समिति ने बेंगलुरु के एफ़ सी और मैकडोनाल्ड रेस्टोरेंट के बाहर हलाल प्रोडक्ट्स के खिलाफ प्रदर्शन किया है। उन्होंने यह भी पूछा है कि दिवाली अंधेरे से उजाले की ओर ले जाने वाला त्यौहार है, ऐसे में क्या हम इस त्यौहार को अपने देश और धर्म को अंधेरे में लेकर जाएँगे। उन्होंने बताया कि जैसे जिस तरह की चीन कंपनी भारत में अपनी वस्तुएँ बेचकर हमारे देश और जवानों के खिलाफ षड्यंत्र कर रहा है, उसी प्रकार हलाल इकोनॉमिक भारत के खिलाफ जिहाद को बढ़ावा दे रहा है। साथ ही कहा जा रहा है कि आज इसी हलाल इकोनॉमिक के बल पर देश में आतंकवादियों का काम चल रहा है। रमेश शिंदे ने सवाल किया कि पिज्जा हट, के एफ़ सी या मैकडोनाल्ड जैसे फ़ूड आउटलेट केवल हलाल खाना ही क्यों परोसते हैं।
उन्होंने सवाल दागा कि हिंदू ग्राहकों को हलाल खाना ही खाने के लिए मजबूर क्यों किया जा रहा है। जहां हलाल खाना परोसा जाता है, वहां पोर्क और पेपरोनी पिज्जा नहीं परोसा जाता है। आखिर ऐसा भेदभाव क्यों? उन्होंने यह भी कहा कि सभी मानदंड केवल हिंदुओं के लिए ही क्यों हैं। भारत में हिंदुओं की आबादी का अस्सी प्रतिशत से अधिक है, फिर उनके लिए ये हलाल मानदंड क्यों हैं? उन्होंने आगे कहा कि halal certificate देना अवैध है। उन्होंने कहा कि इसे हटाने के लिए हम संघर्ष करना होगा और सरकार की ओर ऐसा कोई सर्टिफिकेट जारी नहीं किया जा गया है। रमेश शिंदे ने जानकारी दी कि सरकार के केवल दो विभाग जो खाद्य लाइसेंस करते हैं, वे एफएसएसआई और एफडीए हैं और यह हलाल सर्टिफिकेट अवैध है। हलाल सर्टिफिकेट केवल मांस के निर्यात के लिए है, न देश में हो रहे अन्य खाद्य के लिए है। वहीं एक और अन्य हिंदू संगठन श्री राम सेना के प्रमुख प्रमोद मुतालिक ने हलाल की फ्री दीपावली उत्सव का आह्वान करते हुए कहा है कि मुस्लिम व्यापारी और विक्रेताओं से पूजा सामग्री खरीदना शास्त्रों के खिलाफ होगा। उन्होंने कहा है कि मुस्लिम विक्रेताओं से पूजा सामग्री खरीदना हिंदू धर्म, संस्कृति और परंपरा के खिलाफ होगा। हम हिंदुओं से पूजा के लिए आवश्यक सामग्री जैसे गन्ना, फूल, फल और केले के पौधे मुस्लिम विक्रेताओं से नहीं खरीदने का आग्रह किया है। हिंदू पूजन सामग्री हिंदू व्यापारी से ही खरीदें। हलाल सर्टिफिकेट को बड़ा घोटाला बताते हुए प्रमोद मुतालिक ने कहा है कि इसे सरकारी मान्यता नहीं होने पर के बस ही इसे हिंदुओं पर थोपा जा रहा है। मुस्लिम संगठन जमात ए उलेमा हिंद हलाल ट्रस्ट दवाओं, भोजन और अन्य वस्तुओं पर हलाल सर्टिफिकेट जारी कर रहा है। हल्दीराम जैसी बड़ी कंपनी ने भी 140 से अधिक प्रोडक्ट हलाल सर्टिफिकेट के अंतर्गत है। झटका वीएस हलाल मीट। बता दें कि झटका हिंदू, सिखों आदि भारतीय धार्मिक परंपराओं के बलि बलिदान देने के पारंपरिक पद्धति है।
इसमें जानवर की गर्दन पर एक झटके से वार कर रीढ़ की नस और दिमाग का संपर्क काट दिया जाता है, जिससे जानवर को मरते समय दर्द न्यूनतम होती है। इससे उल्टा हलाल में जानवर के गले की नस का चीरा लगाकर छोड़ दिया जाता है और जानवर खून बहने से तड़प तड़प कर मर जाता है। इससे भी बड़ी बात यह है कि किसी मांसाहारी प्रोडक्ट में हलाल होने का मतलब यह होता है कि जानवर को मुस्लिम द्वारा ही काटा जाना चाहिए। यदि किसी और के द्वारा काटा जाता है तो इसे मुस्लिम गैर हलाल बताते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि हलाल और गैर गैर हलाल मांस के चलते लगभग सभी बूचड़खानों में केवल मुस्लिमों को ही नौकरी में रखा जाता है। इसका कारण यह है कि कोई भी हलाल और गैर हलाल के लिए अलग अलग बूचड़खाने खोलने की अपेक्षाकृत महँगा साबित होता है। जय श्री राम।